हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है EDUCATION BITE पर। कैसे हो आप सभी? मुझे उम्मीद है कि आप सब एकदम बढ़िया होंगे। मैं आपको D.El.Ed 3rd semester के previous year question paper solve करवा रही थी। इसी सीरीज़ में आज मैं आपका समावेशी शिक्षा का जो पेपर है 2023 का, उसका कंप्लीट solution लेकर के आई हूँ। तो आप लोग फटाफट से क्लास को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा और सभी लोग जो हैं वो क्लास से जुड़ जाइए। शुरू करते हैं आपके फर्स्ट क्वेश्चन से। देखिए पहला प्रश्न क्या है, ब्लैक बोर्ड किस उपकरण की श्रेणी में है? कठोर, मृदु, दोनों या कोई नहीं? तो ब्लैक बोर्ड जो है वो आता है कठोर श्रेणी में। इसके बाद सेकेंड क्वेश्चन है, प्रतिभाशाली बालकों की इंद्रियाँ कैसी होती हैं? अविकसित, सामान्य, तीव्र या इनमें से कोई नहीं? तो अविकसित जो इंद्रियाँ होंगी वो मंदबुद्धि बालकों की होंगी, सामान्य इंद्रियाँ सामान्य बालकों की, और प्रतिभाशाली बालकों की जो इंद्रियाँ होंगी वो होंगी तीव्र। इनकी बुद्धिलब्धि कितनी होती है? तो ध्यान रखना 140 या उससे अधिक जो बुद्धिलब्धि रहती है वो प्रतिभाशाली बालकों की होती है। अगला क्वेश्चन है, परामर्श के प्रमुख उद्देश्य हैं आत्मज्ञान, सामाजिक सामंजस्य, आत्मस्वीकृति या उपर्युक्त सभी। तो परामर्श में आपका आत्मज्ञान भी उद्देश्य इसका आएगा, आत्मस्वीकृति भी और सामाजिक, सामाजिक सामंजस्य भी आएगा। तो आपका आंसर रहेगा द ऑप्शन, उपर्युक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दृष्टि बाधितों की शिक्षा का प्रावधान है विशिष्ट शिक्षा, समन्वित शिक्षा, मुख्य धारा में या उपर्युक्त सभी। तो जो दृष्टिबाधित होते हैं इनकी इन शिक्षा का प्रावधान विशिष्ट शिक्षा में भी है, समन्वित शिक्षा में भी है और मुख्य धारा में भी है। इसीलिए आपका आंसर सही हो जाएगा द ऑप्शन, उपर्युक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रेल लिपि के आयताकार सेल में कितने उभरे हुए बिंदु होते हैं? 4, 5, 6 या 7? तो इसमें होते हैं आपके 6 बिंदु। किसने इस विधि की खोज की थी? ब्रेल लिपि किसने खोजी है? तो ये आपकी है लुइस ब्रेल के द्वारा बनाई गई। और ब्रेल दिवस कब मनाया जाता है? तो ध्यान रखना 4 जनवरी को हम मनाते हैं ब्रेल दिवस, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्रवण बाधितों की वर्गीकरण का आधार होता है डेसिबल अंक, बुद्धिलब्धि, शैक्षिक उपलब्धि या उपर्युक्त सभी। तो आपको पता है सुनने की जो क्षमता होती है उसको हम डेसिबल में मापते हैं, इसीलिए श्रवण बाधित जो होते हैं उनकी जो वर्गीकरण किया जाता है उनका वो डेसिबल के आधार पर, यानी कि डेसिबल में जो अंक होते हैं उनके आधार पर हम डेसिबल जो है वो मापने की इकाई है, उसके आधार पर इनका वर्गीकरण किया गया है। अगला प्रश्न है, अल्फ्रेड बिने ने पहला बुद्धि परीक्षण किया था 1901 में, 1905 में, अ, बताइए कब किया था? तो इन्होंने जो पहला बुद्धि परीक्षण है वो किया था 1905 ईस्वी में। इसके बाद आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पर, निम्न में से कौन सा प्रैक्टिकल रिकॉर्ड के नहीं है?
प्रैक्टिकल रिकॉर्ड के अंतर्गत नहीं है, ऐसा कुछ यहाँ होना चाहिए, मिसप्रिंट है, कोई नहीं। बताइए कौन सा नहीं आता है प्रैक्टिकल रिकॉर्ड में? कहानी, निष्कर्ष, गणना या उद्देश्य। देखो कुछ उद्देश्य होगा प्रैक्टिकल का, गणना भी उसमें होगी, निष्कर्ष भी आएगा। कौन सा नहीं आएगा? कहानी नहीं आएगी। तो यही उत्तर आपका सही हो जाएगा। प्रथम मनोवैज्ञानिक शाला, प्रथम मनोविज्ञान शाला या मनोवैज्ञानिक प्रयोगशाला की स्थापना किसने की थी? सिगमंड फ्रायड ने, वुंट ने, थॉर्नडाइक ने या पावलव ने? तो ये आपने बाल विकास में पढ़ी होगी अगर आपको कुछ कुछ ध्यान हो तो। विलियम वुंट ने इसकी स्थापना की थी अठारह सौ उन्यासी ईस्वी में। कहाँ पर? तो जर्मनी के लिपजिंग शहर में की थी। इसके बाद आइएगा टेंथ क्वेश्चन पर, सही दृष्टि कहलाती है सिक्स बाई सिक्स या एट बाई नाइन। तो जो सही दृष्टि है उसको हम बीस बटे बीस, बीस बाई बीस या फिर छः बाई छः से दर्शाते हैं। ठीक है, तो आपका आंसर सही रहेगा आ ऑप्शन। मनोविज्ञान केंद्र का प्रमुख कार्य है निर्देशन, प्रशिक्षण, शोध कार्य या फिर उपयुक्त सभी। तो मनोविज्ञान जो केंद्र है इसका निर्देशन भी कार्य है, प्रशिक्षण भी है और शोध कार्य भी है। ये पत्र पत्रिकाएं भी जारी करता है, कई सारे जो है वो क्विज वगैरह भी करवाता है, प्रतियोगिताएं जिनको बोलते हैं। तो ये इसके कार्य हैं, इसलिए आंसर रहेगा द ऑप्शन, यानी कि उपर्युक्त सभी। हकलाने के कारण है वंशानुक्रम, वातावरण, उपर्युक्त दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो हकलाने की जो समस्या है वो वंशानुक्रम से भी होती है, वातावरण से भी होती है। तो इसीलिए आंसर हो जाएगा सा ऑप्शन, उपर्युक्त सभी। हकलाना एक वाणी दोष है, जैसे बहुत से लोग होते हैं ना, बोलते हैं तो रुक रुक कर बोलते हैं या रिपीट करते हैं एक एक वर्ड को बार बार। थर्टीन क्वेश्चन है, शिक्षा प्रक्रिया में अनुकूलन की आवश्यकता नहीं होती है। किसको आवश्यकता नहीं होती है? श्रवण बाधितों को, अस्थि बाधितों को, प्रतिभाशाली बालकों को या दृष्टि बाधितों को। देखो अनुकूलन श्रवण बाधित भी करेंगे, अस्थि बाधित भी करेंगे और दृष्टि बाधित जो बच्चे हैं वो भी करेंगे। किनको आवश्यकता नहीं होगी? तो प्रतिभाशाली जो बालक है इनको आवश्यकता नहीं होगी अनुकूलन की। ठीक है, अगला प्रश्न है आपका फोर्टीन क्वेश्चन, विशिष्ट बालकों की शिक्षा के लिए चलाए जाते हैं विशिष्ट कार्यक्रम, संवर्धन कार्यक्रम, उपचारी कार्यक्रम या फिर उपयुक्त सभी। तो सभी इसका आंसर रहेगा सभी कार्यक्रम चलाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय पुनर्वास परिषद अधिनियम कब पारित हुआ था? उन्नीस सौ इक्यानवे, बानवे, तिरानवे या चौरानवे। तो ये पारित हुआ था उन्नीस सौ बानवे में और लागू हुआ था उन्नीस सौ तिरानवे में। उम्मीद है कि आप सभी के 15 जो एमसीक्यू क्वेश्चन है वो करेक्ट रहे होंगे। अब हम आते हैं वेरी शॉर्ट क्वेश्चन पर, जिसमें पहला प्रश्न है, परामर्शदाता के दो गुण बताइए।
परामर्शदाता का पहला गुण है कि वो उसको सहनशील और धैर्यवान होना चाहिए, क्योंकि आपसे कोई परामर्श लेने आ रहा है और आपको उसकी बात सुनने की सहनशीलता नहीं कि वो अपनी बात कह रहा है और आप वहाँ पर भड़क जाएं, तो ऐसा भी नहीं होना चाहिए। परामर्शदाता को सहनशील होना चाहिए। इसके बाद परामर्शदाता को समस्या के प्रति क्या है, संवेदनशील होना चाहिए। जो व्यक्ति उससे कहने आ रहा है तो उसकी बात को बहुत ही उससे सुने, ये ना हो कि आप वहाँ पर हंसी उड़ाने लगें तो कहीं ना कहीं जो सामने वाला व्यक्ति है वो हिचकिचाहट महसूस करेगा, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। और परामर्शदाता का व्यवहार उच्च नैतिकता से युक्त होना चाहिए। जितना हो सके जो व्यक्ति आ रहा है परामर्श लेने के लिए उसके साथ सौहार्दपूर्ण व्यवहार करे। अगला प्रश्न है, पिछड़े बालकों की दो विशेषताएं बताइए। पिछड़े बालकों की विशेषताएं निम्नलिखित हैं। पिछड़े बालक जो हैं वो सीखने की उनकी गति बहुत धीमी होती है। पिछड़े बालकों में जिज्ञासा की प्रवृत्ति का अभाव पाया जाता है। पिछड़े बालक जो होते हैं उनको अपने जीवन में निराशा का अनुभव रहता है, मतलब निराशा फील होती रहती है कि कुछ कर नहीं सकते, इस टाइप का। तो ये विशेषताएं इनकी रहेंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निर्देशन के दो उपकरण बताइए। निर्देशन के उपकरण के अंतर्गत आपका आ जाएगा साक्षात्कार, प्रश्नावली, निर्धारण, मापनी इत्यादि सभी। इन उपकरणों के द्वारा ही क्या है, हम पता लगाते हैं कि आखिर समस्या क्या है और फिर उस हिसाब से हम सलाह देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डाइट की स्थापना के दो उद्देश्य बताइए। डाइट की जो स्थापना है वो कई कारणों से की गई है। डाइट का जो काम है वही इसके उद्देश्य आप लिख सकते हैं, क्योंकि ये क्या है, शिक्षकों को प्रशिक्षण प्रदान करता है। तो शिक्षकों को सेवा पूर्व व सेवाकालीन प्रशिक्षण प्रदान करना इसका उद्देश्य हो जाएगा, अर्थात शिक्षकों की ट्रेनिंग करवाना। ठीक है, जिले में अन्य प्राथमिक शिक्षक जो शिक्षण संस्थाएं हैं उनका मार्गदर्शन करना इसका उद्देश्य है, और शैक्षिक तकनीकी और शिक्षण अधिगम सामग्रियों का विकास करना, तो ये इसकी उद्देश्य में आ जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डाइट के कोई दो विभागों के नाम लिखिए। डाइट के विभाग जो हैं उसके अंतर्गत आप लिख सकते हैं नियोजन और प्रबंधन विभाग जो योजना बनाता है, सेवा पूर्व शिक्षक शिक्षा विभाग, जिला संस्था संसाधन इकाइयाँ, ये सभी डाइट के विभागों के अंतर्गत आती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, पर्यवेक्षण के कोई दो प्रकार लिखिए। पर्यवेक्षण के प्रकारों के अंतर्गत कई प्रकार इसके बांटे गए हैं, ऐसा कोई निश्चित नहीं है। तो इसमें आप निरीक्षणात्मक पर्यवेक्षण भी लिख सकते हो, नियंत्रणात्मक पर्यवेक्षण भी लिख सकते हो, निरंकुशवादी या सत्तावादी पर्यवेक्षण भी आता है इसके अंतर्गत, लोकतांत्रिक पर्यवेक्षण भी आता है और नौकरशाही पर्यवेक्षण भी आता है। तो आप कोई से भी दो तीन प्रकार इसमें लिख सकते थे।
अगला प्रश्न है आपका ट्वेंटी टू, शारीरिक दक्षता से क्या तात्पर्य है? शारीरिक दक्षता जो होती है इससे तात्पर्य है मानव का शारीरिक स्वास्थ्य, यानी कि उसकी स्वस्थता। ये क्या है, इसके अंतर्गत आता है कि आप जो है वो अपने दैनिक कार्यों को क्या है एक अच्छे तरीके से कुशलतापूर्वक संपन्न कर सकें, साथ साथ आपके पास इतनी एनर्जी बची हो कि आगे अगर कोई आपातकाल स्थिति आ रही है तो उसमें भी आप कार्य को कर सको। तो यही कहलाती है शारीरिक दक्षता। अपने दैनिक कार्यों को बिना अनावश्यक थकान के उत्साह व सतर्कता पूर्वक संपन्न करना, यानी कि कुशलतापूर्वक उत्साहपूर्वक काम को पूरा करना, साथ साथ स्वस्थ होना, बीमारियों के प्रति प्रतिरोधक क्षमता या प्रतिरोधक शक्ति होना तथा आपातकालीन या आकस्मिक स्थितियों का सामना करने की क्षमता को ही शारीरिक क्षमता या फिर शारीरिक दक्षता माना गया है। समझ में आ गया? यानी कि आप स्वस्थ भी हों, रोगों के प्रति लड़ भी सकें, साथ साथ अपने जीवन के जो दैनिक क्रियाकलाप हैं उनको अच्छे से कुशलतापूर्वक संपन्न कर सको और उत्साहपूर्वक कर सको। ऐसा नहीं कि थकान हो रही है फिर भी करे जा रहे हैं काम, ये सब नहीं होना चाहिए, ठीक है। बिना थकावट के आप अपने क्रियाकलाप जो डेली के हैं उनको कर सकें और आकस्मिक कोई स्थिति अगर आ जाती है तो उसको भी आप इतनी एनर्जी हो कि उसको भी आप अच्छे से उससे निपट सकें। तो यही आता है शारीरिक दक्षता के अंतर्गत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निर्देशन शब्द से आप क्या समझते हैं? देखिए, निर्देशन का जो अर्थ होता है, निर्देशन का मतलब होता है पथ प्रदर्शन करना, यानी कि किसी का मार्गदर्शन। निर्देशन का जो पर्याय है वो मार्गदर्शन भी आप इसको बोल सकते हो। निर्देशन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा किसी समस्याग्रस्त व्यक्ति की समस्याओं को दूर करने के लिए एक विवेक युक्त सलाह दी जाती है, जिसके आधार पर उस व्यक्ति को निर्णय लेने व निष्कर्ष निकालने में मदद मिलती है। निर्देशन में हम क्या करते हैं, व्यक्ति जो भी हमारे पास आया है अपनी समस्या लेकर के, तो हम उसको सलाह देते हैं और उस आधार पर व्यक्ति जो है निर्णय लेने में सक्षम होता है या सक्षम हो जाएगा उस आधार पर और उस समस्या से निकल आएगा। तो ये होता है निर्देशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्रवण विकृति से क्या तात्पर्य है? श्रवण विकृति जो होता है इससे तात्पर्य है सुनने की क्षमता में कमी होना, ठीक है, ये बोल सकते हैं श्रवण मीन्स सुनना, विकृति मीन्स कमी होना या उसमें सक्षम ना होना सुनने में, यानी कि ठीक से ना सुन पाना अथवा सुनने की क्षमता का नष्ट हो जाना ही कहलाता है श्रवण व्यक्ति। कोई जो व्यक्ति है वो नहीं सुन पा रहा है या फिर उसको बिल्कुल ही नहीं सुनाई देता है, तो यही कहलाएगा श्रवण विकृति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निदान शब्द से आप क्या समझते हो? निदान शब्द का तात्पर्य है समस्याओं का पता लगाना, ठीक है। निदान का प्रयोग हम कहाँ करते हैं? निदानात्मक परीक्षण आपने शैक्षिक मूल्यांकन में पढ़ा होगा। इसके अंदर हम क्या करते हैं, विद्यार्थियों की अधिगम संबंधी कठिनाइयों व कमजोरियों का पता लगाते हैं कि किस कारण से ये जो कमजोरी है या किस कारण से बच्चे को पढ़ने में समस्या आ रही है, इन सब कारणों का पता लगाना ही कहलाता है निदान।
अगला प्रश्न है, अपवंचित बालक पिछड़े बालकों से किस प्रकार से भिन्न है? अपवंचित बालक कौन से बालक होते हैं? तो अपवंचित, अपवंचित का मतलब होता है कि ऐसे लोग जो वंचित रह गए हैं, जो उन्हें जो भी सुख सुविधाएँ मिलनी थी या जो भी उनके ज़रूरत की चीज़ें थी उनसे वो वंचित हो गए हैं। समाज में रह रहे हैं पर जो भी उनकी आवश्यकताएं हैं, मूलभूत आवश्यकताएं हैं, वो भी पूरी नहीं हो रही हैं, वो कहलाते हैं अपवंचित वर्ग के लोग। तो अपवंचित बालक वे बालक हैं जिनकी सामाजिक, आर्थिक व शैक्षिक आवश्यकताओं की पूर्ति नहीं हो पा रही है, अर्थात जो अपनी प्रगति हेतु न्यूनतम सुविधाओं को भी प्राप्त नहीं कर पा रहे हैं, वो होते हैं अपवंचित बालक। बल्कि जबकि आपका पिछड़े बालकों में ऐसा नहीं होता, पिछड़े बालक अपनी न्यूनतम सुविधाओं को प्राप्त कर सकते हैं जो भी उनके लिए ज़रूरी चीज़ें हैं। बस वो क्या होता है, अपने स्तर के जो बच्चे हैं उनसे पढ़ाई में किसी न किसी कारण से पिछड़ जाते हैं, तो ये आता है पिछड़े बालकों में। समझ में आया अपवंचित और पिछड़े बालकों में क्या डिफरेंस है? नेक्स्ट आपका ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन है, हकलाने से क्या तात्पर्य है? हकलाना जो है वो एक प्रकार का वाणी दोष है या वाक दोष है, बोलने का दोष है। इस प्रकार की समस्या में जो बच्चा है या बालक है वो शब्दों को बार बार दोहराता है और कभी-कभी क्या होता है वो बोलते बोलते ही रुक जाता है या कभी-कभी वो बोलते बोलते उलझन में भी में आ जाता है। यहाँ तीन बार लिख गया है बोलते बोलते, ठीक है, चलो कोई नहीं। हकलाने में क्या होता है, इस ऐसी समस्या में जो लोग होते हैं ना, वो कुछ उनके जो शब्द होते हैं जहाँ पे क्या होते हैं रुक जाते हैं, फिर उसको रिपीट करते हैं, उसके बाद फिर बोलते हैं, तो ये होता है हकलाना, ठीक है। बोलने में उनको कहीं ना कहीं असुविधा होती है, कुछ ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ही नहीं बोल पाएंगे, नहीं, बहुत अच्छे से बोल लेते हैं, बस अटकते अटकते बोलते हैं। कुछ ऐसे वर्ड आ जाएंगे जिसको वो पहला जो शब्द है उस वर्ड का वो पहला जो अक्षर है उसको दो तीन बार रिपीट करेंगे, उसके बाद पूरा शब्द बोलेंगे या पूरा वाक्य बोलेंगे, तो ऐसा होता है हकलाने में। अगला क्वेश्चन है, टीएलएम से आप क्या समझते हो? टीएलएम का जो अर्थ है वो है शिक्षण अधिगम सामग्री, यानी कि टीचिंग लर्निंग मटेरियल। टीएलएम से तात्पर्य है ऐसी सामग्री जिसका उपयोग शिक्षक कक्षा में छात्रों को सरलता व सुगमता पूर्वक सिखाने के लिए करते हैं। शिक्षण अधिगम जो सामग्री यानी कि टीएलएम है, ये क्या करता है, यह विषय वस्तु को सरल व रोचक बना देता है, आकर्षक भी बना देगा, जिससे बच्चे क्या है रुचि लेते हुए और सरलता से उस चीज़ को समझ सकें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुद्धि लब्धि के संदर्भ में वास्तविक वास्तविक आयु क्या है? वास्तविक आयु का मतलब यहाँ पर होता है, पहले तो बुद्धि लब्धि का सूत्र लिखिएगा फटाफट से, क्या होता है, मानसिक आयु बटे वास्तविक आयु गुणा सौ, तो मतलब सौ। तो यहाँ पर क्या है, जो वास्तविक आयु है वो होती है व्यक्ति की जन्म से जो आयु निर्धारित है, यानी कि उसकी एज। तो वास्तविक आयु से अभिप्राय है कि व्यक्ति की यथार्थ आयु जिसका निर्धारण उसकी जन्म तिथि के आधार पर किया जाता है। जैसे बच्चे की उम्र वास्तविकता में जो भी होगी, बारह वर्ष है या चौदह वर्ष है, तो वो उसकी क्या रहेगी, वास्तविक आयु रहेगी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, परामर्श में सहयोग देने वाली संस्थाओं के नाम बताइए। परामर्श में सहयोग देने वाली संस्थाएँ जो हैं वो निम्नलिखित हैं। इसमें आपकी मनोविज्ञान शाला आएगी, इसके बाद मंडलीय मनोविज्ञान केंद्र, जिला चिकित्सालय, जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान, समुदाय एवं विद्यालय की सहयोगी समितियाँ हो गईं, सरकारी और गैर सरकारी संगठन जो हो गए, ये सब किसके अंतर्गत आते हैं? तो ये सब परामर्श देने वाली संस्थाएँ हैं। यहाँ पर आपके अति लघुत्तरीय प्रश्न समाप्त होते हैं। अब हम आते हैं लघुत्तरीय प्रश्नों पर। पहला प्रश्न है आपका, एक अच्छे परामर्शदाता के चार कार्य लिखिए। एक अच्छे परामर्शदाता के चार कार्य निम्नलिखित हैं। पहला है, परामर्शदाता का सबसे महत्वपूर्ण कार्य है कि परामर्श लेने वाले व्यक्ति को सहयोग प्रदान करे, यानी कि जो भी उसके पास क्लाइंट आ रहा है, जो भी प्रार्थी आ रहा है, उसको वो पूरा सहयोग दे। परामर्शदाता को एक ऐसा वातावरण बनाना चाहिए जिसमें व्यक्ति बिना हिचकिचाहट हिचकिचाहट के अपनी बात वो कह सके, यानी कि निसंकोच से जो भी परेशानी है, जो भी दिक्कत है, वो वहाँ पर उस व्यक्ति को बता सके। इसके बाद जो क्लाइंट या प्रार्थी है उसको उचित अवसर देना चाहिए जिससे वो अपनी बात को भली भांति परामर्शदाता को समझा सके, ठीक है, समझा सके। नेक्स्ट है, प्रार्थी के साथ एक अच्छा संबंध बनाना चाहिए परामर्शदाता को तथा उसकी समस्या समस्याओं की पहचान करनी चाहिए और साथ साथ समस्याओं का विश्लेषण भी करना चाहिए, तभी तो वो परामर्श उस व्यक्ति को दे पाएगा। जब तक वो समस्याओं की पहचान नहीं करेगा कि क्या दिक्कत है, उनसे निष्कर्ष नहीं निकालेगा, तब तक वो उसको परामर्श नहीं दे सकता। साथ साथ समस्या पर कार्यवाही योजना भी बनानी चाहिए। अगला प्रश्न है, समुदाय के साथ सहयोग संबंधी कार्य बताइए। तो इसको तो आप अपने अनुसार लिख सकते हैं, आसपास के समाज में जो भी सहयोग आप जिस प्रकार से देंगे तो उस प्रकार से यहाँ पॉइंट लिख दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निर्देशन एवं परामर्श में अंतर स्पष्ट कीजिए। निर्देशन और परामर्श में निम्नलिखित अंतर है। निर्देशन का उद्देश्य जो होता है वो व्यक्तियों को निर्णय लेने में सहायता करना और सलाह प्रदान करना, जबकि परामर्श विशेष सहायता और चिकित्सीय चिकित्सीय समर्थन प्रदान करता है। निर्देशन में हम व्यक्ति को इस योग्य बना देते हैं कि वो खुद से निर्णय लेगा, ठीक है। निर्देशन क्या है, अक्सर सामूहिक दिया जाता है, ऐसा नहीं कि हमेशा सामूहिक देंगे, व्यक्तिगत भी हो सकता है निर्देशन, ठीक है। जबकि परामर्श जो है वो हमेशा व्यक्तिगत ही दिया जाता है। निर्देशन मार्गदर्शन तो आप सामूहिक रूप से दे सकते हो, पूरी क्लास को मार्गदर्शित कर रहे हैं एक साथ, शिक्षक जैसा कि करते हैं, बट परामर्श हमेशा व्यक्तिगत रूप से ही दिया जाता है, ये इसका मुख्य अंतर रहेगा। इसके बाद मार्गदर्शन या फिर निर्देशन का संबंध शैक्षिक और करियर संबंधी आवश्यकताओं से होता है, जबकि परामर्श का मुख्य रूप से संबंध जो है वो भावात्मक और मनोवैज्ञानिक चिंताओं से होता है, ठीक है। काउंसलिंग जो जिसको बोलते हैं परामर्श को। मार्गदर्शन या निर्देशन में क्या होता है, ये गैर विशेषज्ञों या फिर अनुभवी लोगों से हम प्राप्त कर सकते हैं जिनको अनुभव है जीवन का, या जैसे आपको अपने भविष्य में लेकर के जो भी है कि आप किस क्या करियर चुनें, क्या व्यवसाय करें, तो जो भी अनुभवी लोग हैं उनसे आप सलाह ले सकते हैं। यही क्या होगा, निर्देशन हो जाएगा, ठीक है। और परामर्श में क्या होता है, प्रशिक्षित पेशेवर लोगों से ही परामर्श लिया जाता है, जो प्रशिक्षित हैं और जिनका पेशा है, ठीक है। अगला प्रश्न है, मानसिक मंदता से आप क्या समझते हैं, स्पष्ट कीजिए। मानसिक मंदता से तात्पर्य है कि बौद्धिक स्तर जो है वो काफ़ी कम हो, औसत से कम हो। सामान्य जो बौद्धिक स्तर होता है किसी बालक का या किसी व्यक्ति का, उससे बौद्धिक स्तर का कम होना ही होता है मानसिक मंदता। मानसिक मंदता जो है एक प्रकार का न्यूरो डेवलपमेंट स्थिति है जो किसी व्यक्ति की सीखने और दैनिक गतिविधियों को करने की क्षमता को प्रभावित करती है। ये जो है आपका मानसिक मंदता, यह व्यवहार को, सामाजिक कौशलों को, स्वच्छता बनाए रखने तथा खुद की देखभाल करने की जो क्षमता है उसको भी प्रभावित करती है। तो ये आ जाता है मानसिक मंदता के अंतर्गत। आपने देखा होगा जो मानसिक मंद लोग होते हैं या बालक होते हैं वो कहीं ना कहीं अपना काम भी या अपनी देखभाल भी नहीं कर सकते, ठीक है, कुछ सोच समझ नहीं सकते हैं, कुछ निर्णय नहीं ले सकते हैं चीज़ों का। ये होती है मानसिक मंदता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाद विवाद विधि से आप क्या समझते हो? वाद विवाद में क्या होता है, इसको बहस भी बोलते हैं, वाद विवाद या बहस बोल सकते हो। इसमें किसी विषय पर चर्चा की जाती है, ठीक है। इसमें होता क्या है, वाद विवाद में दो पक्ष होते हैं और ये दोनों पक्ष एक दूसरे के विपरीत होते हैं, यानी कि जो भी विषय वस्तु है उस विषय वस्तु को लेकर के जो विचार होंगे इन दोनों पक्षों के बिल्कुल विपरीत होंगे या विपरीत विचारों के ये समर्थक होंगे। ये दो, दोनों पक्ष अपना अपना तर्क रखते हैं और एक दूसरे के विचारों का खंडन करते हैं, ठीक है। जैसे आपने किसी वाद विवाद में भाग लिया है, आप एक पक्ष में और आपका मित्र एक पक्ष में होगा, तो आप कुछ बोलेंगे, आपका मित्र या उस पक्ष के जो लोग हैं वो आपके विचारों को खंडित करेंगे, यानी कि उसको मानेंगे नहीं। और इस प्रकार से तर्क वितर्क यहाँ पर चलता रहता है और लास्ट में कहीं ना कहीं निष्कर्ष निकालने का प्रयास करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपवंचन क्या है? अपवंचन का शाब्दिक अर्थ होता है किसी चीज़ से बचा, बचना, ठीक है, बचाना नहीं, बचना। अपवंचन के अंतर्गत क्या आता है कि मतलब ऐसे लोग या ऐसे व्यक्ति जो क्या है, जिनकी जो मतलब ज़रूरी चीज़ें हैं, जो भी आवश्यकताएँ पूरी करने वाली, उनकी मौलिक आवश्यकताएँ पूरे करने वाली जो चीज़ें हैं उनसे वो वंचित हो गए, यानी कि उन चीज़ों से वो बच गए हैं, ये आते हैं अपवंचन में, ठीक है। अपवंचन वह स्थिति है जिसमें समाज के कुछ लोग सामान्य लोगों के स्तर के अनुरूप प्रगति नहीं कर पाते हैं और वे पिछड़ जाते हैं। उनके पिछड़ने के कारण क्या होता है, वो समुचित साधन सुविधाओं से वंचित रह जाते हैं, ठीक है। जो भी उन्हें इस चीज़ें मिलनी चाहिए थी, जो उन्हें ज़रूरत है डेली, उसमें दैनिक कार्यों में भी, वो भी उन्हें नहीं मिल पा रही है। तो ऐसे वर्ग के लोगों को ही हम बोलते हैं अपवंचित वर्ग के लोग।
अगला प्रश्न है आपका, सृजनात्मकता के प्रमुख तत्व बताइए। सृजनात्मकता के चार प्रमुख तत्व हैं, कौन-कौन से? प्रवाह, लचीलापन, मौलिकता और विस्तारण। ये कहीं ना कहीं आपने बाल विकास में पहले पढ़े हुए भी होंगे। प्रवाह में क्या होता है? प्रवाह से तात्पर्य है अनेक प्रकार के विचारों की खुली अभिव्यक्ति। प्रवाह में कई सारे विचार आते हैं, ठीक है। लचीलेपन में क्या आता है? लचीलेपन से तात्पर्य है विविधता से, यानी कि विभिन्न प्रकार के, अर्थात किसी समस्या के आने पर उसके समाधान के लिए अनेक सारे विचारों को प्रस्तुत करना, ये आता है लचीलेपन में। मौलिकता का तात्पर्य है नवीनता से, यानी कि नई नई चीज़ें, तो इस, इसका संबंध नवीनता से है। जो व्यक्ति समस्या समाधान के लिए अन्य व्यक्तियों या अन्य लोगों से विचार विमर्श करता है तो उसे मौलिक कहा जाता है, ये मौलिकता के अंतर्गत आएगा। और विस्तारण का मतलब होता है विचारों को बढ़ा चढ़ा के प्रस्तुत करना। विस्तार निकल भी रहा है ना, विस्तारण का मतलब क्या है? बढ़ा चढ़ा करके बताना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधिगम अक्षमता वाले बालकों के दो प्रकार बताइए। अधिगम अक्षमता के अंतर्गत ऐसे बालक आते हैं जिनको लिखने, पढ़ने या बोलने में कहीं ना कहीं दिक्कत होती है, तो ऐसे बालक इसके अंतर्गत आ जाएंगे। तो इसमें आप कई प्रकार से इनको बांट सकते हैं, जैसे किसी को लिखने में कठिनाई होती है तो उसी आधार पर डिसलेक्सिया से ग्रसित बालक, डिस्ग्राफिया से ग्रसित बालक, डिस्कैलकुलिया से ग्रसित बालक। डिसलेक्सिया से जो ग्रसित होगा उसमें क्या होगा, उसको पढ़ने की अक्षमता होगी, जिसमें सटीक शब्द की पहचान, शब्द कोडिंग और पढ़ने की समझ और मौखिक जो पठन कौशल होता है वो शामिल है। डिसलेक्सिया वाला जो बच्चा है वो उसको पढ़ने में कहीं ना कहीं दिक्कत होती है चीज़ों को। डिसग्राफिया में क्या होता है, लिखने की अक्षमता होती है, इसमें बच्चे को ठीक से लिखने में असमर्थता होती है, यानी कि वो स्पष्ट लेखन नहीं कर पाता है डिसग्राफिया वाला, ठीक है। ग्राफ बनाना तो यहाँ से लेखन वाला याद रखिएगा। डिसकैलकुलिया भी होता है आपका, डिस्फेजिया, कई सारे जो हैं वो आपकी अधिगम अक्षमताएं होती हैं। डिसकैलकुलिया में क्या होता है, गणित की अक्षमता होती है ये, यानी कि गणनाओं को करना, जोड़ घटाना, गुणा भाग, इन सभी को करने में बच्चों को कहीं ना कहीं कठिनाई होती है। संख्याओं को समझने में, संख्याओं को अरेंज करने में, उनको जोड़ने में, घटाने में, इन सभी में वो क्या रहता है, अक्षम रहता है। अगला प्रश्न है आपका, मंद बुद्धि बालकों की पहचान बताइए। मंद बुद्धि बालकों की पहचान निम्नलिखित है। ऐसे जो बच्चे होते हैं वो देर से बैठते हैं, देर से बोलना उन्हें आता है और साथ साथ वो देर से चलना भी शुरू करते हैं। मंद बुद्धि बालकों में सूझबूझ की कमी होती है, वह किसी भी प्रकार के निर्णय ले, ले सकते हैं, ना ही किसी भी तथ्य के प्रति या किसी भी विषय के प्रति सोच समझ पाते हैं। ये इनकी क्या है, विशेषता है। इसके बाद मंदबुद्धि बालकों का अपनी मानसिक क्रियाओं पर कोई नियंत्रण नहीं होता। वो कहीं बैठे हैं, किस प्रकार से हाथ पैर चला रहे हैं, उनका अपनी मानसिक और शारीरिक क्रियाओं पर कोई नियंत्रण नहीं रहता है, ठीक है।
इसके बाद मंदबुद्धि जो बालक हैं वो अपना ध्यान केंद्रित नहीं कर पाते, ये भी इनकी विशेषता है। मंदबुद्धि बालक के सीखने की शक्ति जो है वो कुछ क्षेत्रों में बहुत कम होती है। आप सीधे सीधे लिख सकते हैं कि उनकी सीखने की शक्ति जो है वो कम होती है। नेक्स्ट क्या रहेगा, मंदबुद्धि बालक समाज के साथ सामंजस्य भी स्थापित करने में अक्षम है, यानी कि उनको जो कठिनाई होती है वो सामंजस्य नहीं बैठा पाते, तालमेल नहीं बैठा सकते समाज के साथ में। तो ये रहेंगी मंदबुद्धि बालकों की विशेषताएं या उनको पहचानने के तरीके। ठीक है, चलिए तो यहीं पर आपका जो पेपर है वो कंप्लीट होता है। उम्मीद कर रही हूँ क्लास आप सभी को अच्छी लगी होगी। मिलेंगे आपकी नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट पेपर के साथ, और एक बार कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि क्लास आप सभी को कैसी लगी है। Thanks for watching and please like, share and subscribe my channel. Bye bye, take care.